हेलो एंड नमस्कार दोस्तों, welcome to the my new video. तो सर जहां पर हम आपके लिए लेकर आ चुके हैं इस बने हुए आलीशान मकान के बारे में एक छोटी सी जानकारी, जो कि यह मकान आज ही सेल होने वाला है। जो कि आज सुबह सुबह हमारे पास इस मकान के ऑनर का कॉल आया। उन्होंने कहा कि सर ये हमें अपनी प्रॉपर्टी को सेल करवाना है, जो कि बहुत ही सस्ती कीमत में वो ये प्रॉपर्टी सेल करवाना चाहते हैं। तो सर आपको अगर यह मकान ख़रीदना है और आप इस प्रॉपर्टी की पूरी जानकारी और पूरी कंप्लीट जानकारी को हासिल करना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखते रहें। और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन की घंटी का बटन दबा दें, ताकि जब भी मैं कोई न्यू वीडियो बनाऊँ उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे और आप उस वीडियो को सबसे पहले देख पाएँ। तो चलिए आपका समय ज़्यादा ना बर्बाद करते हुए हम आपको दे देते हैं इस बने हुए और सस्ती प्रॉपर्टी बिकाऊ मकान के बारे में पूरी तथा फुल जानकारी के बारे में। दोस्तों यह जो मकान है आपको 40 गज में बना हुआ यह मकान देखने को मिल जाता है, जो कि 40 गज में बना हुआ यह मकान है और ऑनर द्वारा यह मकान बेचा जाना है, जो कि सुबह सुबह ही कॉल आया और उन्होंने कहा यह हमें मकान बेचना है। तो हम आपको इस मकान के बारे में फुल जानकारी देने वाले हैं, तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखते रहें। जैसा कि मैंने बताया कि यह मकान 40 गज में बना हुआ है और ऑनर इसको बेचना चाहते हैं। बात कर लेते हैं इस बिकाऊ मकान के ऑनर के बारे में कि उनका क्या नाम है, कहाँ के रहने वाले हैं, या प्रॉपर्टी कहाँ की है, कितनी प्राइस की है और इस प्रॉपर्टी के साथ आपको क्या-क्या मिलने वाला है, सारी जानकारी हम आपको देने वाले हैं। तो सर यह जो मकान है 40 गज के एरिया में बना हुआ है और इसमें कुल टोटल बने हुए रूम की संख्या के बारे में हम आपको बता देना चाहते हैं। तो जैसा कि सर इस बिकाऊ मकान में आपको 7 बने हुए रूम देखने को मिल जाते हैं, जिसमें से सर आपको 3 bedroom, toilet, bathroom, kitchen, dining area hall, गाड़ी पार्किंग की सुविधा और यहाँ पर आपको सर बहुत ही अच्छा गार्डन भी देखने को मिल जाता है। जो कि यहाँ पर बात कर ली जाए बने हुए मकान में आपको रूम की लंबाई व चौड़ाई कितनी देखने को मिल जाती है। तो सर इस बिकाऊ मकान में आपको रूम की जो लंबाई व चौड़ाई है वो कुल टोटल आपको 17 फीट में बना हुआ एक रूम देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी बड़े पैमाने पर एक रूम यहाँ पर आपको बना हुआ देखने को मिल जाता है। बात कर लीजिए यहाँ पर बने हुए मकान के साइड के रास्ते के बारे में, तो सर यहाँ पर आपको जो मकान का साइड का रास्ता है वो कुल टोटल आपको 20 फीट चौड़ा देखने को मिल जाता है, जहाँ पर सर आपको आने जाने के लिए किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत व कोई भी मुसीबत का सामना नहीं करना पड़ता है। और यहाँ से बात कर लेते हैं इस बने हुए मकान से आपको मार्केट की दूरी कितनी दूरी पर पड़ेगी, मार्केट आपको कितनी दूरी पर पड़ेगा। तो सर यहाँ से आपको मात्र 1.5 किलोमीटर की दूरी पर मार्केट नज़र आ जाता है। और यहाँ से बात कर ली जाए पेट्रोल टंकी के बारे में तो सर यहाँ से आपको डेढ़ किलोमीटर की दूरी पर ही मार्केट आपको देखने को मिल जाता है और डेढ़ ही किलोमीटर की दूरी पर आपको पेट्रोल टंकी भी नज़र आ सकती है। बात कर लेते हैं सर इस बिकाऊ मकान में गाड़ी पार्किंग की सुविधा के बारे में, तो यहाँ आप अपनी तीन फोर व्हीलर गाड़ी बड़े आराम से पार्क कर सकते हैं। इतनी जगह में आपको यहाँ पर पार्किंग देखने को मिल जाती है। दो अपने आप टू व्हीलर भी गाड़ी यहाँ पर आप बड़े आराम से पार्क कर सकते हैं। मकान में आपको किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत, कोई भी मुसीबत का सामना नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि मकान बहुत ही अच्छी लोकेशन पर बिकाऊ है। बात कर लेते हैं इस बिकाऊ मकान के ऑनर के बारे में कि उनका क्या नाम है। तो सर इस बिकाऊ मकान के ऑनर का नाम दीक्षित उपाध्याय है, जो इस मकान के ऑनर हैं और यह वो मकान सेल करवाना चाहते हैं। बात कर लेते हैं सर इस बिकाऊ मकान की कीमत ऑनर ने कितनी रखी है। तो सर इस बिकाऊ मकान की कीमत ऑनर ने सिर्फ और सिर्फ चालीस लाख रुपए रखी है। जी हाँ, चालीस लाख रुपए में यह वो मकान सेल करवाना चाहते हैं, जो कि बहुत ही अच्छी property है। मकान एकदम आलीशान डिज़ाइन में बना हुआ है, जो कि आप वीडियो के माध्यम से देख रहे हैं। यहाँ से बात कर लेते हैं सर आपको कॉलेज, नेशनल हाईवे व डिग्री कॉलेज कितनी दूरी पर मिलेगा। तो यहाँ से मात्र आपको सात किलोमीटर की दूरी पर high school, degree national college के बारे में बात कर ली जाए तो यहाँ से सर आपको दस किलोमीटर की दूरी पर डिग्री हाई स्कूल देखने को मिल जाता है। और बात कर लेते हैं मकान में आपको कौन-कौन सी चीज़ें देखने को मिल जाती हैं, मकान में आपको क्या-क्या सुविधाएं देखने को मिल जाती हैं। तो सर इस बिकाऊ मकान में आपको तीन बेडरूम देखने को मिल जाते हैं, एक kitchen, bathroom, toilet, dining area hall, गाड़ी पार्किंग की सुविधा ये आपको मकान में देखने को मिल जाती है। साथ में यहाँ पर आपको मिरर विंडो भी लगी हुई देखने को मिल जाती है। और सर इस बिकाऊ मकान में दो प्रकार के आपको एसी लगी हुई देखने को मिल जाते हैं और यहाँ पर आपको विंडो एसी भी देखने को लगी हुई मिल जाती हैं। मकान में मनोरंजन के लिए सर यहाँ पर आपको टीवी भी लगी हुई देखने को मिल जाती है और एक सोनी 5.1 का आपको यहाँ पर लगा हुआ होम थिएटर भी देखने को मिल जाता है। बात कर ली जाए सर आपको इस बिकाऊ मकान में पानी की व्यवस्था के बारे में, तो सर यहाँ पर आपको जो है पानी की व्यवस्था जो है इस मकान में समरसेबल के माध्यम से पानी की व्यवस्था यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है। और इस मकान की सारी डिज़ाइन बहुत ही अच्छी तरीके से की गई है और आपको सारी कुछ चीज़ें इसमें मिल जाती हैं। संग में बात कर ली जाए यहाँ पर आपको सोफ़ा सेट कितने मिल जाते हैं, तो सर इस बिकाऊ मकान में आपको दो प्रकार के सोफ़ा सेट देखने को मिल जाते हैं। एक तो आपको यहाँ पर ग्रीन कलर का मिल जाएगा, एक आपको ग्रे कलर का यहाँ पर सोफ़ा सेट मिल जाता है। और साथ में यहाँ पर आपको सोफ़ा सेट वाली चेयर्स यानी कि कुर्सी भी देखने को मिल जाती हैं। और यहाँ सर आपको इस मकान तक आने जाने के लिए किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत, कोई भी मुसीबत का सामना नहीं करना पड़ता है। और सर अगर आप हमारे चैनल के माध्यम से अपना कोई भी property जैसा कि मकान, plot, खेत, खलिहान या जो भी सेल करवाना चाहते हैं, आपके पास जो भी प्रॉपर्टी है उसको सेल करवाना चाहते हैं, तो आप हमें कमेंट माध्यम से बता सकते हैं कि आपको कौन से लोकेशन पर कितनी प्रॉपर्टी सेल करवाना है। बस आपको एक छोटा सा काम करना होगा कि अपनी प्रॉपर्टी की छोटी सी वीडियो बनाकर हमारे कॉन्टैक्ट नंबर पर सेंड कर देनी होगी, ताकि वो वीडियो हम आपके अपने चैनल पर अपलोड करें, अपने दर्शकों को दिखाएं कि यह इस लोकेशन पर प्रॉपर्टी बिकाऊ है, जो कि इसके ऑनर इतने प्राइस मांग रहे हैं, ताकि आपकी भी प्रॉपर्टी अच्छे दामों पर सेल हो सके। जैसा कि आपसे ना कोई कमीशन ली जाएगी, ना आपसे कोई रिश्वत ली जाएगी, आपकी वीडियो हमारे चैनल पर फ्री में अपलोड की जाएगी। और सर अगर आप किसी अन्य राज्य से हैं, किसी अन्य लोकेशन से हैं, किसी अन्य शहर से हैं या किसी अन्य डिस्ट्रिक्ट से हैं और आपको सस्ते बिकाऊ मकान नहीं मिल पा रहे हैं और आप भी अच्छे घर की तलाश में हैं, तो आप हमें कमेंट माध्यम से बता सकते हैं कि आपको कौन से लोकेशन पर कहां पर बने हुए मकान की जानकारी चाहिए, आप किस शहर में बना हुआ मकान खरीदना चाहते हैं और कितने प्राइस तक मकान खरीदना चाहते हैं। तो जो वहाँ के प्रॉपर्टी डीलर होंगे हम उनसे संपर्क करके आपके द्वारा बताई गई लोकेशन के जो भी सस्ते बिकाऊ मकान होंगे उनकी एक छोटी सी वीडियो बनाकर अपने चैनल पर अपलोड करेंगे, ताकि आपको भी शहर में बने हुए सस्ते बिकाऊ मकान की जानकारी सबसे पहले मिल सके। तो सर बात कर लेते हैं इस बिकाऊ मकान के लोकेशन के बारे में कि यह मकान बिकाऊ कहाँ है। तो सर यह मकान जो है आपको पंजाब राज्य के अमृतसर डिस्ट्रिक्ट में बना हुआ मिल जाए जाता है, जो कि अमृतसर टू रुड़की रोड पर यह आपको बना हुआ देखने को मिल जाता है, जो कि नेशनल हाईवे से सर आपको मात्र 20 किलोमीटर अंदर मार्केट में सेक्टर नंबर 2 में बना हुआ यह मकान देखने को मिल जाता है। तो सर तब तक के लिए हम आपसे इस वीडियो से अलविदा चाहते हैं। मिलते हैं किसी अन्य वीडियो के साथ व अन्य सस्ते बिकाऊ मकान के साथ। तो तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।